एक बार फिर मैं आप सबका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो आज मैं आपके सामने सेकंड पार्ट rpsc का लेके आया हूं। फर्स्ट पार्ट मैंने अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर डाल दिया था, तो अगर किसी को भी इंपॉर्टेंट लगे तो वहां से देख सकता है। और ये सभी क्वेश्चन जितने भी हैं इसके अंदर, उसको आप एक प्रैक्टिस सेट के तौर पे भी ले सकते हैं, बहुत अच्छा रहेगा आप सबके लिए आने वाले एग्जामों के लिए। तो आइए देखते हैं क्या इकसठ नंबर क्वेश्चन से। तो इकसठ नंबर क्वेश्चन जो कि है, व्यक्ति स्वतंत्र जन्म लेता है परंतु वह हर जगह बेड़ियों में जकड़ा हुआ है, यह किसने कहा? तो ये तो क-, ये सिंपल सी कोटेशन है, कई एग्जाम पूछी भी गई है इस कोटेशन को, तो आप याद रखें इसको। ये, ये कहा था रूसो ने। रूसो ने कहा था कि व्यक्ति स्वतंत्र जन्म लेता है परंतु वह हर जगह बेड़ियों में जकड़ा हुआ है। इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या वर्ग संघर्ष के सिद्धांत का निरूपण किसने किया? तो इतिहास की जो भौतिकवादी व्याख्या है उसका निरूपण करने का श्रेय जाता है कार्ल मार्क्स को। राज्य का आधार शक्ति नहीं इच्छा है, तो ये ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं, आप याद रखें बस। तो, अ, राज्य का आधार शक्ति नहीं इच्छा है, ये बात करी थी टी एच ग्रीन ने। हॉब्स, लॉक, रूसो एक मत है, तो आप जानते हैं समझौतावादी थिंकर हैं तीनों के तीनों, हॉब्स, लॉक, रूसो, तो इनको समझौतावादी सिद्धांतकार कहा जाता है। मुख्यमंत्री के कार्य व शक्ति का उल्लेख भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मिलता है? तो मुख्यमंत्री के जो कार्य हैं इन सबका उल्लेख 167 यानी ऑप्शन नंबर 2 167 आर्टिकल के अंदर मिलता है। भारत के औपनिवेशिक स्टेट दिए जाने की मांग किसने की थी? भारत को औपनिवेशिक स्टेटस दिए जाने की मांग किसने की थी? तो ये, अ, फ्रीडम स्ट्रगल से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो ये दादा भाई नेहरू जी ने करी थी कि भारत को, अ, डोमिनियन, ये औपनिवेशिक स्टेटस यहाँ पे लिख दिया गया है, तो इसे, अ, यहाँ पे आप पढ़ें इंग्लिश के अंदर डोमिनियन स्टेटस, तो ये सबसे पहले बात करी थी दादा भाई नेहरू जी ने। महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष? तो ये बहुत आसान है, ये अगस्त में 1942 के अंदर गांधी जी द्वारा की गई थी। भारत को पूर्ण आज़ादी एवं 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस स्वीकार करने की मांग किसने की? तो ये सिंपल साइज का आंसर जवाहरलाल नेहरू ने करी थी। भारत को 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस मनाने की मांग ये 1929 के अंदर लाहौर के अंदर अधिवेशन हुआ था रावी नदी के किनारे, तो वहाँ पे ये मांग जवाहरलाल नेहरू द्वारा की गई थी। राम मनोहर लोहिया जाने जाते हैं, तो राम मनोहर लोहिया जाने जाते हैं एक समाजवादी विचारक के तौर पे। भारतीय लोकतंत्र को प्रभावित करने वाले महत्वपूर्ण कारक, तो भारतीय लोकतंत्र को प्रभावित करने वाले महत्वपूर्ण कार-, कारक है, तो इसके अंदर जाति की राजनीति, पॉलिटिक्स ऑफ स्टेट प्रभावित करती है भारत की राजनीति को। निम्न में से क्षेत्रीय राजनीतिक दल को चुनिए, तो क्षेत्रीय राजनीतिक दल आप जानती हैं कांग्रेस एक राष्ट्रीय पार्टी है, भारतीय जनता पार्टी भी राष्ट्रीय पार्टी है, साम्यवादी सीपीएम भी एक राष्ट्रीय पार्टी है, लेकिन जो एआईडीएमके तमिलनाडु की पार्टी है तो ये एक क्षेत्रीय दल है।
एक दिन ऐसा आयोग, एक दिन ऐसा आएगा जब राज्य लुप्त हो जाएगा, ये किसने कहा? तो ये कहा था मार्क्स ने, कार्ल मार्क्स ने कहा था कि एक दिन ऐसा आएगा कि राज्य लुप्त हो जाएगा। किसने दुख और सुख के सिद्धांत का प्रतिपादन किया है? तो who propounded the theory of pain and pleasure, तो पेन एंड प्लेजर की जो थ्योरी सिद्धांत दी थी वो दी थी बेंथम ने। प्रथम राजनीतिक वैज्ञानिक के नाम से कौन जाने जाते हैं? प्रथम वैज्ञान राजनीतिक वैज्ञानिक के नाम से कौन जाते जाते हैं? तो इनको अरस्तु का, अरस्तु को जाना जाता है, क्योंकि इन्होंने इन्होंने ही प्रथम बार राजनीति को व्यवस्थित तौर पर अध्ययन किया था और जितनी भी कल्पनाएं या जितनी भी कल्पनाएं थी इन सबको हटाकर एक रैशनलिटी के तौर पे इनका अध्ययन किया था और एक व्यवस्थित तौर पे इसका अध्ययन करने किया था, जिस कारण इनको राजनीतिक वैज्ञानिक के तौर पे कहा था। इन्होंने एक कोटेशन भी कही थी, politicalscience is a master science of all, तो ये बहुत ज़्यादा फेमस कोटेशन भी थी इनकी। डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? तो डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक हैं जवाहरलाल नेहरू जी। विश्व के श्रमिकों एक हो जाओ, तुम्हें बेड़ियों के अतिरिक्त कुछ खोने को नहीं है, तो ये किसने कहा है? विश्व के, ये तो सिंपल सी थी, ये कहा था कार्ल मार्क्स ने। जे एस मिल निम्न में से किस का निष्ठ, किसका निष्ठा निष्ठावान समर्थक था? तो जे एस मिल जो समर्थक थे वो स्वतंत्रता के समर्थक थे बहुत बड़े, तो इसका जो सही आंसर है वो स्वतंत्रता ऑन लिबर्टी इन्होंने बुक लिखी थी, ऑन लिबर्टी भी इनकी बुक है जिसके अंदर उन्होंने स्वतंत्रता के ऊपर बात कही थी, जिसके ऊपर बोलने की स्वतंत्रता के ऊपर उन्होंने बहुत ज़्यादा अपना महत्वपूर्ण योगदान कहा, अपना अपनी बात कही थी बोलने की स्वतंत्रता के ऊपर। द्वितीय महा महायुद्ध के पश्चात व्यवहारवादी विचारधारा को विकसित करने का श्रेय, तो द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जो व्यवहारवादी विचारधारा थी उसको विकसित करने का श्रेय जाता है अमेरिकी राजनीतिक विचारकों को। व्यवहारवाद की एक मुख्य विशेषता है, तो व्यवहारवाद की एक मुख्य विशेषता यह है कि यह अंतर अनुशासनात्मक दृष्टिकोण है, इंटर डिसिप्लिनरी अप्रोच है। उत्तर व्यवहारवाद वास्तव में क्रांति है जिसका श्रेय जाता है, तो उत्तर व्यवहारवाद का श्रेय डेविड ईस्टन ने दिए थे। उत्तर व्यवहारवाद और उत्तर व्यवहारवाद की विचारधारा तो डेविड ईस्टन से जुड़ा हुआ है उत्तर व्यवहारवाद। उत्तर व्यवहारवाद उत्तर व्यवहारवाद की एक प्रमुख विशेषता है, तो उत्तर व्यवहारवाद की जो जितनी भी विशेषताएं आप उसको याद रखें, यूजीसी नेट के एग्जाम में तो उसको क्रम से सजाने के लिए पूछ लेते हैं, तो इसको आप याद रखें। तो जो उत्तर व्यवहारवाद की एक प्रमुख विशेषता है, इसके अंदर यह प्रतिक्रिया नहीं अपितु क्रांति है, तो it is not a reaction but a revolution, fourth इसका सही है। संरचनात्मक कार्यात्मक उपागम का आधार है, तो संरचनात्मक प्रक्रियात्मक स्ट्रक्चरल फंक्शन अप्रोच का जो आधार क्या है, तो जो इसका आधार है वो अगनात इनपुट और आउटपुट मॉडल जो उन्होंने दिया है ये इससे जुड़ा हुआ है, अगात यानी इनपुट एवं निर्गात आउटपुट कार्यों के विश्लेषणात्मक पद्धति के तौर पे। तिरासीवा क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें से कौन सा कथन सही है बताना था, तो आइए देख लेते हैं।
तो राजनीतिक विकास लोकतंत्र का निर्माण करती है, तो ये बात सही है। राजनीतिक विकास सर्वसत्तावादी, तो ये ये नहीं है। राजनीतिक विकास कुलीन तंत्र का ये भी नहीं है। राजनीतिक विकास अस्थायित्व ये भी नहीं है। तो राजनीतिक विकास लोकतंत्र का निर्माण करती है, तो ये सही है। तो इस क्वेश्चन में आप मुख्य तौर पर देखें कहाँ पे पॉजिटिव बात की गई है, अगर कहीं पर नेगेटिव बात की है तो उसका आप नकार दें और पॉजिटिव चीज़ को आप आगे लेके चलें। निम्न में से सही कथन को चुनिए, तो इसमें से जो सही कथन देख लेते हैं, आइए। राजनीतिक संस्कृति विश्वास एवं इतिहास की उपज नहीं है, तो ये बात तो गलत है, नेगेटिव आ गई, आप खुद देख रहे हैं। तो राजनीतिक संस्कृति संरचना प्रदान नहीं करती, तो ये बात भी नहीं है। राजनीतिक संस्कृति सामान्य संस्कृति का अभिन्न अंग है, तो ये बात सही है। राजनीतिक संस्कृति दृष्टिकोण एवं विश्वास का संकलन नहीं है, तो तीनों चीज़ नेगेटिव ही आ रही थी, तो ये नहीं है। जो पॉजिटिव थी आपने देख लिया, तो इसका राजनीतिक संस्कृति सामान्य संस्कृति का अभिन्न अंग है, तो ये बात सही है। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अध्ययन मुख्यतः आधारित है, तो जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति है वो सत्ता सत्ता की राजनीति है, पावर इंटरेस्ट यानी पावर पॉलिटिक्स आप यहाँ देख सकते हैं इंग्लिश में, तो ये पावर सत्ता की राजनीति पर मुख्य तौर पर आधारित है। अन्य सभी अधिकार मूलतः निकले हैं, तो जो अधिकार हैं वो निकले हैं प्राकृतिक अधिकारों से ही इनका शुरुआत मानी जाती है। और ये विश्व के विभिन्न प्रमुख नेता हैं, उनकी प्रमुख पुस्तकें कौन सी रही हैं, तो इसको मैचिंग करना था, तो आइए देख लेते हैं। तो लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम तो ये आप जानते ही हैं, नेल्सन मंडेला जी की बुक थी। फ्रीडम फॉर फियर ये ऑन सान सू की म्यांमार की जो रही हैं नेता, उनसे रिलेटेड था ये। On liberty, on liberty J S Mill की बुक है। Two two concept of liberty ये इजिया बर्लिन ने लिखी है, जिसके अंदर नकारात्मक और सकारात्मक स्वतंत्रता की बात करी थी, जिसमें नकारात्मक स्वतंत्रता को उन्होंने प्रमुख तौर पर आगे बढ़ाया था। तो इस प्रकार से ये इसका प्रकार का इसका मैचिंग था। भारत की संविधान सभा में अखिल भारतीय दलित वर्ग संघ के सदस्य के रूप में शामिल हुए, तो ये शामिल हुए थे जगजीवन राम जी। जगजीवन राम जी उस समय भी कंटेम्प्रेरी बी आर अंबेडकर जी के टाइम पे बहुत बड़े दलित नेता थे, ये कांग्रेस पार्टी से थे, तो ये शामिल हुए थे अखिल भारतीय दलित वर्ग संघ के सदस्य के रूप में भारतीय संविधान में। भारतीय संविधान की प्रस्तावना के संदर्भ में हम भारत के लोग का सही व्याख्या है, तो इसके अंदर जो सही व्याख्या है आइए देख लेते हैं इसको। हम भारत में निवास करते हैं, अच्छा देख लेते हैं एक बार। भारतीय संविधान की शक्ति का स्रोत भारत की जनता है, तो ये बात सही है। प्रभुत्व शक्ति जनता में निहित है, ये बात भी सही है। इस संविधान का निर्माण अंग्रेजी में नहीं किया गया, तो इसका एग्जैक्ट एग्जैक्ट नहीं कह सकता मैं। इस संविधान का निर्माण अंग्रेजी अंग्रेजी ने नहीं किया, तो ये दोनों तो सही है, तो मुख्य तौर पे यही दो होंगे इसके। अगर आपको पता है तो बताइए इसका क्या आंसर होगा। किस मौलिक अधिकार को डॉक्टर अंबेडकर ने संविधान की आत्मा और हृदय कहा, तो ये कहा था बत्तीसवें संविधान संशोधन, बत्तीसवें आर्टिकल को, जिसके अंदर संवैधानिक उपचारों का अधिकार है, जिसके अंदर विभिन्न रिटों की बात की गई है, जिसमें परमादेश, उत्प्रेषण, अधिकार प्रेक्ष, तो इस प्रकार के रिटों की बात की गई है, इसीलिए इनको अंबेडकर जी ने आत्मा और हृदय कहा था।
भारत के राष्ट्रपति की पद अवधि पद ग्रहण की तिथि से पाँच वर्ष की होती है, किंतु वह पुनर्निर्वाचन का पात्र है। तो वो पुनर्निर्वाचन के जो पात्र होते हैं वह आर्टिकल 57 से और फिफ्टी, फिफ्टी सिक्स से 57 के तहत हो सकते हैं। कौन से संविधान संशोधन द्वारा मंत्रिपरिषद की मंत्रिपरिषद के सदस्यों की अधिकतम संख्या 15% निश्चित की गई? तो ये की गई थी 91 जो एक्ट हुआ था संविधान संशोधन, तो इसके तहत की गई थी, निश्चित की गई थी मंत्री मंत्रिपरिषद की संख्या को 15%। राज्य विधानसभा में प्रतिनिधित्व की दृष्टि से सही क्रम, तो राज्य विधानसभा में जो जो प्रतिनिधित्व है किसका कितना ज़्यादा है कितना कम है, इसको हमें व्यवस्थित तरीके से लगाना था। तो आइए देख लेते हैं। प्रतिनिधित्व सबसे कम, कम से अधिक की ओर, तो कम से अधिक अधिक की ओर हमें लगाना है इसके अंदर फ्रॉम लोअर टू हायर। तो लोअर में सबसे पहले आ जाता है राजस्थान, फिर मध्य प्रदेश, फिर कर्नाटक, फिर सबसे ज़्यादा आप जानते ही हैं उत्तर प्रदेश के अंदर है। तो इस प्रकार से आप इसको लगा सकते हैं। पहला ऑप्शन सही है। अगर किसी को इसके रिलेटेड अगर वीडियो देखनी है कि किसमें कितने राज्य में कितनी सीटें हैं, तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक संबंधित विशेष प्रक्रिया का वर्णन किया गया है? तो धन विधेयक संबंधित विशेष प्रक्रिया का जो वर्णन किया गया है वो 109 के तहत किया गया है। भारत में दल बदल दल बदल संबंधित मामले पर अंतिम निर्णय लेने का अधिकार, तो अंतिम निर्णय लेने का अधिकार सदन के अध्यक्ष को होता है, लेकिन ये पूर्ण रूप से नहीं कहा जा सकता इसको, क्योंकि कि हो तो कि हो तो जो एक केस हुआ था कि हो तो कोलोहोन, ऐसी नाम मेरे को एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा, तो उसके तहत कहा गया है कि इसके इसमें सर्वोच्च न्यायालय के पास भी कुछ पावर है, तो सुप्रीम कोर्ट के पास भी इसके इसके तहत कुछ पावर है। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्यपाल विधानमंडल द्वारा पारित किसी विधेयक को राष्ट्रपति की स्वीकृति हेतु सुरक्षित रख सकता है? तो ये जो रख सकते हैं वो आर्टिकल 200 के तहत इसको रख सकते हैं। इसका आंसर फोर्थ सही है। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार उन बातों को छोड़कर जिसमें राज्यपाल स्वयं विवेक से कार्य करता है, उन कार्यों के निर्वाह में उसे सहायता और सलाह प्रदान करने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी जिसका प्रधान मुख्यमंत्री होगा। तो इसका जो सही आंसर है वो एक सौ तिरसठ के तहत सलाह लेने का, स्वविवेक से कार्य करने का बात की गई है। निम्न में से निम्न में से राज्य मंत्रिपरिषद का कार्य नहीं है, तो राज्य मंत्रिपरिषद का जो कार्य नहीं है वो होता है बहुमत सिद्ध करने हेतु समय सीमा के निर्धारण हेतु परामर्श, तो ये इसका कार्य नहीं है। और ये उत्तर राजस्थान का पेपर है, तो राजस्थान के उच्च न्यायालय से संबंधित इसके अंदर क्वेश्चन पूछा गया, तो इसका तो मैं आपको जो बताता हूँ इसका फोर्थ आंसर इसका सही है। भारत में स्थानीय शासन के विकास में सही क्रम की पहचान कीजिए, तो इसमें सही क्रम बताना था हमें कौन सा है। तो सबसे पहले मुकामी बोर्ड आया है, फिर उसके बाद सामुदायिक विकास कार्यक्रम आया है, उसके बाद थुंगन समिति आई है, फिर तिहत्तरवा संविधान संशोधन अधिनियम आया है।
भारत में स्थानीय शासन विषय है, तो भारत के अंदर स्थानीय शासन का विषय है ये राज्य सूची के तहत आता है स्थानीय शासन। नब्बे के दशक के बाद भारतीय राजनीति को प्रभावित करने वाले निम्न कारणों का सही क्रम पहचानिए। तो 1990 के बाद किन किन कारकों ने भारत की राजनीति को प्रभावित किया है उसके सही क्रम को हमें पहचान करना है। तो सबसे पहले है एक दलीय प्रभुत्व राजनीति का अंत हुआ, तो पहले नंबर पे ये है। उसके बाद मंडल आयोग की सिफारिश आई थी जिसके अंदर सत्ताईस परसेंट आरक्षण की बात की गई थी ओबीसी को, सेकंड ये है। थर्ड है राजनीति उन्नीस सौ नब्बे के इक्यानवे के इक्यानवे में राजीव गांधी जी की हत्या कर दी गई थी और उसी के कुछ दिनों बाद जब पीवी नरसिम्हा राव जी की सरकार थी तो एलपीजी नवीन उदारीकरण आर्थिक नीति को अपनाया गया था, तो ये तीसरा ये था और फोर्थ ये था। निम्न से संयुक्त राज्य एजेंसी नहीं है, तो संयुक्त राष्ट्र की कौन सी एजेंसी नहीं है? तो ये वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड यानी फोर्थ इसका जो संयुक्त राष्ट्र की एजेंसी नहीं है, बाकी विश्व स्वास्थ्य संगठन, संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी आयोग, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, ये सभी संयुक्त राष्ट्र संघ की एजेंसियां हैं। परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत के समर्थक नहीं हैं, तो परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत के समर्थक जो नहीं है इसके अंदर चार्ल्स बियर्ड नहीं, बियर्ड नहीं है, बाकी सारे परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत के समर्थक है। संप्रभुता शब्द में प्रथम प्रयोगकर्ता, संप्रभुता शब्द का जो प्रथम प्रयोग किया था वो किया था जॉन बोदा ने। जॉन बोदा को प्रभुसत्ता के जनक के तौर पर भी जाना जाता है, तो सबसे पहले प्रयोग किया था इन्होंने ही। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कार्यपालिका का सबसे महत्वपूर्ण कार्य है, तो कार्यपालिका जो सबसे महत्वपूर्ण कार्य है देश का प्रशासन चलाना, to run the administrative administration of the country. अधिनायक तंत्र में अधिनायक संविधान के बाहर जाकर सत्ता ग्रहण करता है, यह कथन किसका है? तो ये कथन ये था फ्रॉड का, फ्रॉड ने ये बात कही थी, तो सी ऑप्शन का। दादा भाई नौरोजी माने जाते हैं, तो दादा भाई नौरोजी हैं वो माने जाते हैं भारतीय राष्ट्रवाद के आर्थिक सिद्धांतकार, भारतीय राष्ट्रवादी, इन्होंने ड्रेन ऑफ वेल्थ का सिद्धांत भी दिया था, तो इन्हीं को भारतीय राष्ट्रवाद के अंदर आर्थिक सिद्धांतकार माना जाता है। वयस्क मताधिकार को जाति के भूमिका विस्तार का कारण स्वीकारने वाले, वयस्क मताधिकार को जाति की भूमिका विस्तार विस्तार का कारण स्वीकारने वाले विचारक थे, वो थे विनोबा भावे, तो सेकंड ऑप्शन इसका सही है। भारत का सौवा संविधान संशोधन संबंधित है, तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। भारत का सौवा संविधान संशोधन है और भारत व बांग्लादेश के अंदर भूमि विवाद था उसके निपटारे से संबंधित था। तो ये शिक्षा से संबंधित एजुकेशन का जो उनका जर्नल पेपर होता है उससे संबंधित क्वेश्चन थे, तो इनको मैं स्किप कर रहा हूँ।
तो फिर ये यहाँ से स्टार्ट है, आइए देख लेते हैं 141 नंबर से। राजनीतिक विज्ञान अध्ययन करता है, तो आप जानते हैं राजनीतिक विज्ञान है वो किस बात का अध्ययन करता है, वो अध्ययन करता है राज्य और सरकार दोनों का अध्ययन करता है, तो थर्ड ऑप्शन का सही है। प्राकृतिक अधिकार का सिद्धांत विश्वास करता है, तो नेचुरल राइट ऑफ थ्योरी किसके अंदर विश्वास करता है, तो ये करता है अधिकार प्राकृतिक हैं, तो फर्स्ट ऑप्शन का सही है, अधिकार प्राकृतिक है। ऊपर क्वेश्चन भी था, रिपीटेड क्वेश्चन हो गया था, तो इसका सेकंड फर्स्ट ऑप्शन सही है। भारत में, तो भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा आप जानते हैं, भारत के अंदर कोई जैसे कई अदर स्टेट का नागरिक है, जैसे कोई बिहार से है या कोई उत्तर प्रदेश से है या कोई बंगाल से है या कोई तमिलनाडु से है, तो उनके अंदर ये नहीं चलता कि वो वहाँ का नागरिक भी है और भारत का नागरिक भी है। भारत के अंदर एक ही नागरिक चलती है, एकल नागरिक पर एकल एकल नागरिकता है। और जो अमेरिका है उसके अंदर बहुल नागरिकता है, यानी दो प्रकार दो प्रकार से वो नागरिकता ग्रहण करते हैं। भारत के संविधान सभा के अध्यक्ष थे, तो भारत के संविधान सभा के जो अध्यक्ष थे, ऐसा क्वेश्चन कई बार ऐसे हम ध्यान नहीं दे पाते, तो इसके जो अध्यक्ष थे वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, और जो इसके प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे वो बी आर अंबेडकर थे, तो इसको याद रखें आप। भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति तो आप जानते हैं बी आर अंबेडकर जी थे इसके अध्यक्ष। भारतीय संविधान संविधा की भारतीय संविधान की उद्देशिका को संशोधित किया गया, तो जो भारतीय संविधान की उद्देशिका को संशोधित किया गया था वो किया गया था बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा। भारतीय संविधान में कुल कितने अनुच्छेद हैं, तो तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद मूल मूल संविधान में थे, इसके अंदर ऐड होते गए हैं, तो अभी भी तीन सौ पंचानवे ही है, लेकिन जिसके सब पा, सब पार्ट ऐड होते जा रहे हैं अभी भी, तो इसका फोर्थ ऑप्शन सही है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत संवैधानिक उपचार का अधिकार प्रदान किया गया, तो भारतीय संविधान के जो संवैधानिक उपचार का दर्जे की बात की गई है वो बत्तीसवें संविधान बत्तीसवें आर्टिकल के तहत बात की गई है। चौवालीसवां चौवालीसवें संवैधानिक संशोधन के पश्चात इनमें से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है, तो संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया है चौवालीसवें संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के तहत। राज्य के नीति निर्देशांक सिद्धांत किस देश से किस देश के संविधान से लिए गए, तो directive principle of the state लिया गया है आयरिश के संविधान यानी आयरलैंड से लिया गया है। और इसके अंदर वर्तमान में इससे रिलेटेड पूछ लेते हैं कि इंग्लैंड से क्या लिया है, यहाँ से रूल ऑफ लॉ लिया गया था, सोवियत संघ से मूल मौलिक कर्तव्य लिया गया था, और फंडामेंटल राइट जो लिया गया था वो अमेरिका से लिया गया था, और जो आपातकाल की बात है वो ली गई थी जर्मनी से, कनाडा से सशक्त केंद्र की अवधारणा ली गई थी, और ऑस्ट्रेलिया से ली गई थी समवर्ती सूची और राज्य सूची का जो विषय होते हैं उसके संबंध में। तो इन सब क्वेश्चनों को आप याद रखें, पूछ लेते हैं एग्जाम के अंदर। तो ये छोटा सा वीडियो था जो कि संबंधित था RPSC School Lecturer का जो पेपर हुआ था 2016 के अंदर राजस्थान के अंदर इससे संबंधित पेपर था। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा, कुछ कमी रह गई तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपने मेरी वीडियो को देखा इसके लिए तहे दिल से आपका धन्यवाद। Thank you so much for watching my video.